Hello everyone, myself Vinay Singh. आज thermodynamics का वीडियो लेक्चर हमारे पास फोर्थ है, जिसमें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे expression for pressure volume work को डिस्कस किया जाएगा। तो क्लास इलेवेंथ में न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो लेक्चर आपके लिए बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है बच्चों। तो देखो, इसमें मेरा जानना ये है कि वर्क का जो एक्सप्रेशन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है, क्लियर है ना? तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट को मेरे को प्रेशर और वॉल्यूम के वर्क में तब्दील करना है। तो एक छोटा सा डेरिवेशन आओ देखो इसको सीखते हैं कैसे इसको प्रेशर और वॉल्यूम में कन्वर्ट किया जाएगा। जो आप लोअर क्लास में फॉर्मूले को जानते हो ना, उसी एक्सप्रेशन को मेरे को देखो ये डिराइव कैसे करना है। तो वर्क का जो एक्सप्रेशन होता है जो आप लोअर क्लास में पढ़ के आते हैं, तो बेटा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है। एक एक्सप्रेशन देखो हम ऑलरेडी जानते हैं प्रेशर के टर्म्स में। देखो तो बच्चों प्रेशर जो होता है फोर्स पर यूनिट एरिया होता है, ठीक है ना। तो इससे एफ निकालो, तो जब एफ निकालोगे तो बेटा ये आएगा प्रेशर इनटू ए आएगा। इस एक्सप्रेशन को क्या ना वर्क के एक्सप्रेशन पुट कर दिया जाए, तो वर्क इज इक्वल टू देखो कुछ ऐसे आएगा, पी एफ की जगह पे ये वैल्यू पुट कर दो तो पी ए इंटू डी आ गया। अब देखो मेरे को कहना कि एरिया इंटू डिस्टेंस, अगर ये देखा जाए एक्सप्रेशन तो वॉल्यूम आता है। कैसे फिल करोगे? देखो वॉल्यूम जो होता है ना लेंथ ब्रेड्थ हाइट होता है, यानी कि वॉल्यूम जो होता है तीन डायमेंशन लेके चलता है। देखो इसमें एरिया है और एक डायमेंशन डिस्टेंस को लेकर के है, तो एरिया में दो डायमेंशन हो गया और डिस्टेंस में एक डायमेंशन हो गया, तो टोटल कितने डायमेंशन हो गए? तीन हो गए बच्चे। तो इस W को क्या लिख सकते हो, यानी P इंटू और A इंटू डी के एक्सप्रेशन को लिख सकते हो, दैट इज वॉल्यूम। तो बेटा आपके पास क्या एक्सप्रेशन निकल के आ गया thermodynamics में, यानी प्रेशर और into volume, pressure into volume के एक्सप्रेशन को वर्क बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? वर्क बोला जाएगा। तो ये देखो एक छोटा सा डेरिवेशन था, बट हमें thermodynamics में एक्सप्रेशन देखो कुछ एक्सपेंशन को लेकर डिस्कस करना होता है और कंप्रेशन को लेकर के डिस्कस करना होता है। तो इसी एक्सप्रेशन को आप ऐसे मॉडिफाई करोगे, W is equal to minus का P external into delta V देता है बच्चों। ये एक्सप्रेशन आपको thermodynamics में मेंशन किया जाता है, यानी W is equal to minus का P external into delta V होता है। अंडरस्टैंड हो गया? ये एक्सप्रेशन एक्सपेंशन पे भी एप्लीकेबल होता है एज वेल एज कंप्रेशन पे भी एप्लीकेबल होता है। अब देखो इसमें नेगेटिव साइन का मतलब ये होता है कि एक्सपेंशन के लिए जरा नोटिस कर लेते हैं, अगर आपके पास एक्सपेंशन होगा बच्चों तो एक्सपेंशन में जरा समझो, ठीक है ना, तो एक्सपेंशन में यानी कि आपके पास जो ये डेल्टा वी है समझो, यानी एक्सपेंशन में क्या होगा कि जो अंदर के गैसेस होंगी वो कुछ एक्सपेंड कर जाएगा। तो ऐसे समझो कि इनिशियल वॉल्यूम क्या होगा, वी वन होगा और फाइनल वॉल्यूम वी टू होगा। तो मैं इस डेल्टा वी को कैसे लिख सकता हूँ? तो बच्चों डेल्टा वी का मतलब है V two minus V one हो गया। अगर एक्सपेंशन होगा तो एक्सपेंशन में क्या होगा, V two is greater than V one होगा। अंडरस्टैंड हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि delta V positive quantity show करेगा। डेल्टा वी क्या शो करेगा, पॉजिटिव शो करेगा। यदि डेल्टा वी पॉजिटिव शो करेगा तो इस एक्सप्रेशन में ये पॉजिटिव आ गया, डब्ल्यू क्या शो करेगा, निगेटिव। डब्ल्यू क्या शो करेगा बच्चे, निगेटिव। तो एक्सपेंशन में वर्क निगेटिव होता है, एक्सपेंशन में क्या होता है, वर्क निगेटिव होता है। अंडरस्टैंड हो गया, ओके। अब देखो मैं तुम्हें कंप्रेशन को फील करा देता हूं। अगर कंप्रेशन की बात करते हो बच्चे तो कंप्रेशन में क्या है ना कि जो वॉल्यूम होगा समझो वो डिक्रीज करेगा। सपोज क्या है ना कि कोई ये समझो पिस्टन है, ऊपर से क्या है ना प्रेशर दोगे तो अंदर के जो मॉलिक्यूल होंगे ना वो कंप्रेस होंगे। जब कंप्रेस होंगे तो काफी मॉलिक्यूल पास पास आ जाएंगे, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। तो इसमें हम इसको ऐसे मेंशन कर सकते हैं कि जो डेल्टा वी है बच्चों समझो, तो V two minus V one समझो कुछ ऐसे है। तो इस वाले एक्सप्रेशन में क्या नोटिस कर पा रहे हो, यानी V two is less than V one, यानी इनिशियल वॉल्यूम ज्यादा होगा, फाइनल वॉल्यूम कम होगा। तो इसमें डेल्टा वी क्या आएगा बच्चे, निगेटिव आएगा। डेल्टा वी क्या निगे, डेल्टा वी निगेटिव को शो करेगा, ठीक। अब देखो जब इस मेन एक्सप्रेशन में डेल्टा वी निगेटिव रखोगे, इस मेन एक्सप्रेशन में वॉल्यूम क्या आ गया, निगेटिव, और ये निगेटिव और ये निगेटिव मिलके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा बच्चे। तो डब्ल्यू क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। तो कंप्रेशन के लिए वर्क क्या होता है बच्चे, पॉजिटिव होता है। तो इसीलिए ये ऐसा एक्सप्रेशन रखा गया ताकि एक्सपेंशन और कंप्रेशन दोनों पे फॉर्मूला होल्ड हो सके। डन हो गया। अब देखो इस फॉर्मूले को नहीं भी डिराइव कर पा रहे हो तो मेरे को फील करो अच्छे से। एक्सपेंशन होगा तो एक्सपेंशन में क्या ना देखो सिस्टम काम करेगा। सिस्टम क्या कर रहा है, काम कर रहा है समझो, यानी गैसियस मॉलिक्यूल काम कर रहे हैं। अगर समझो कि आप काम करोगे तो आपकी एनर्जी क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो इसलिए साइन यहाँ पर क्या दिखाया जाता है, निगेटिव दिखाया जाता है फॉर एक्सपेंशन में समझो, क्योंकि एक्सपेंशन में गैसियस मॉलिक्यूल काम करते हैं। अगर काम हम करेंगे तो एनर्जी हमारी क्या होगी, लगातार डिक्रीज करेगा। अंडरस्टैंड हो गया। और कंप्रेशन में क्या ना कि हम सिस्टम पे काम करते हैं। अब सिस्टम को एनर्जी मिल गया, अगर सिस्टम को एनर्जी मिल गया तो सिस्टम की एनर्जी बढ़ जाएगा। ओके, तो बच्चे ये एक्सप्रेशन क्या होता है, इरिवर्सिबल के लिए अप्लीकेबल होता है, यानी this expression is applicable for irreversible process. Irreversible process में एक्सपेंशन पे भी अप्लीकेबल होगा एज वेल एज कंप्रेशन पे भी अप्लीकेबल होगा। अंडरस्टैंड हो गया। अब इसके बाद देखो हमें बच्चों डिस्कस करना है यानी कि work done reversible isothermal expansion के लिए। तब तक आप इसको नोट कर लीजिए। ओके, तो बच्चों इसमें हम लोग एक्सप्रेशन डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि कंप्रेशन और एक्सपेंशन बात की जा है सबसे इंपॉर्टेंट हमारा सिलेबस में फॉर्मूला यही होता है, क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल चाहे एकेडमिक हो, चाहे आप सीयूईटी का एग्जाम दो या जेई का एग्जाम दो या नीट का एग्जाम दो, इस एक्सप्रेशन से क्या ना न्यूमेरिकल बच्चे बनते बनता है। तो मेरा प्रयास ये है कि आप कॉन्सेप्ट के पीछे भागे, डायरेक्ट फॉर्मूला को मत अभी लर्न करें। ओके, तो देखो ये मेरा एक्सप्रेशन कुछ ऐसे है, वर्क डन मुझे निकालना है reversible isothermal expansion of ideal gas के लिए। यानी देखो हमारे अंदर जो इसमें हमने एक, एक सिस्टम यूज किया है, इसके अंदर हमारे पास पी एक्सटर्नल है। ये एक्सप्रेशन बच्चे क्या शो कर रहा है, पी एक्सटर्नल को, और अंदर जो है ये पी गैस है समझो। ये बेटा अंदर कौन सी गैस भरी हुई है, पी गैस, जो कि आइडियल गैस है। ओके, और प्रोसेस कैसा इसमें है, रिवर्सिबल है। ठीक है, रिवर्सिबल है। रिवर्सिबल का मतलब ये हो गया इसमें कि पी एक्सटर्नल जो बाहर का प्रेशर है और जो अंदर गैस के प्रेशर होंगे। ठीक है, तो रिवर्सिबल का बेटा मतलब ये होता है कि हर एक स्टेप पे, यानी कि एक्सटर्नल और अंदर के प्रेशर हर एक स्टेज पे क्या ना इक्विलिब्रियम में होंगे। तो इसका मैथमेटिकली मतलब ये हो गया कि P external is equal to बच्चे क्या होगा, पी गैस होगा। रिवर्सिबल के एक्सप्रेशन से हमें ये मालूम चलता है, क्योंकि रिवर्सिबल में जो चेंज होता है ना वो इनफाइनाइटली स्मॉल चेंज होता है, इनफाइनाइटली स्मॉल चेंज होता है। तो मैं पी एक्सटर्नल को क्या यहाँ पर यूज कर सकता हूँ बच्चे, पी गैस यूज कर सकता हूँ, करेक्ट। तो मैं इस डब्ल्यू को क्या है ना फॉर अ स्मॉल चेंज, क्योंकि इसमें एक्सपेंशन बहुत स्मॉल चेंज के लिए होता है। तो जब स्मॉल चेंज होगा तो मैं अपने एक्सप्रेशन में जो डब्ल्यू है ना उस एक्सप्रेशन को डिफरेंशिएशन टर्म यूज किया जाता है। This is the mathematical part. Okay, तो डेरिवेशन को थोड़ा फील करने का प्रयास करते हैं। डन। अब मैं इस पी एक्सटर्नल को बच्चे लिख सकता हूँ, पी गैस में तब्दील कर सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ, पी गैस में। और डेल्टा वी जो होता है ना फॉर ये लार्ज चेंज के लिए होता है, तो स्मॉल चेंज के लिए क्या दिखाओगे, इसको डीबी में यूज करोगे। किसमें यूज करोगे, डीवी। डन हो गया। अब देखो सिंस वी नो दैट अगर आइडियल गैस है तो आइडियल गैस के लिए जो एक्सप्रेशन होता है पीवी इज इक्वल टू बच्चे एनआरटी होता है। बात सही है ना यहाँ तक। अब इसका जब पी गैस निकालोगे, मतलब प्रेशर जब निकालोगे, तो देखो ये एक्सप्रेशन कुछ ऐसे आएगा, एनआरटी है और नीचे बेटा वी आएगा। तो इस एक्सप्रेशन को आप बॉक्स बना करके रख दो, इस एक्सप्रेशन में आप इसको उठा करके पुट कर दो अच्छे से। अब देखो इसमें क्या ना एक्सपेंशन है, तो इनिशियल वॉल्यूम क्या हमने लिया वी वन, जब ये एक्सपेंड कर गया तो फाइनल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वी टू हो जाएगा। तो टोटली इसमें मैथमेटिक्स है समझो, टोटली बच्चे क्या इसमें मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है। तो अब देखो मेरे को इसमें बच्चे डी डब्ल्यू लिखोगे माइनस का इस पी गैस की वैल्यू पुट कर दो। जब पी गैस की वैल्यू पुट करोगे तो माइनस एन आर टी और ये वी और ये बच्चे क्या हो जाएगा, डी वी हो जाएगा। अब मेरे को देखो डी को हटाना है तो मैथमेटिक्स में एक कॉन्सेप्ट है डिफरेंशिएशन का उल्टा इंटीग्रेशन होता है। क्लियर हो गया सभी को? तो इसको इंटीग्रेट कर दोगे बच्चे, क्या इसमें लिखोगे, integrate, integrated, integrate both side, both side we get, okay. इसको आप इंटीग्रेट कर दो दोनों तरफ। देखो इसमें बच्चे क्या मिलेगा, ये आपके पास डी डब्ल्यू हो गया, डन, ओके। अब देखो इसमें एन आर टी, देखो एन आर टी क्या ना, ये सब कांस्टेंट टर्म है, ओके। ये देखो नंबर ऑफ मोल्स है तो फिक्स वैल्यू होगा, या तो दो मोल होगा या तो तीन मोल होगा बच्चे। आर क्या ना गैस कांस्टेंट होता है, इसकी भी वैल्यू क्या ना फिक्स्ड होती है। क्लियर हो गया। टी क्या है बच्चे, आइसोथर्मल प्रोसेस है, तो आइसोथर्मल का मतलब temperature keeping constant throughout the system. Clear हो गया। तो ये सारे को बाहर कर लो, माइनस क्या हो जाएगा, एनआरटी बाहर हो जाएगा। अब देखो बिरादरी को बिरादरी के साथ कंपेयर करो, यानी कि वॉल्यूम का बिरादरी कौन सा है, यानी डीवी का वॉल्यूम वी से हम कंपेयर करोगे तो इसको क्या लिख सकते हो, डीवी बाई वी लिख सकते हो बच्चे। अब देखो इसमें कुछ बच्चे, तो बेटा इसमें D W minus N R T D V by V, clear हो गया। तो देखो मेरे को कहना कि इसमें जब इंटीग्रेट करोगे तो लिमिट यूज करते हैं। तो जब आपके पास समझो इनिशियल लिमिट, ओके, आपके पास वी वन है, तो उस टाइम पे वर्क क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि जब आपका इनिशियल वॉल्यूम कुछ आपने इसमें एक्सपेंशन ही नहीं हुआ है तो वर्क इसमें क्या होगा, जीरो। अब जब ये एक्सपेंड कर गया तो वॉल्यूम क्या होगा इसका बच्चे, वी टू हो गया, तो उस टाइम पे वर्क क्या होगा, डब्ल्यू आपने एज्यूम कर लिया। क्लियर हो गया। तो अब देखो थोड़ा सा इसमें कुछ मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट हैं, आप इसको अलग से जरा फोकस कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है, या आप यहीं पर थोड़ा नोटिस कर लीजिए। इस एक्सप्रेशन को आप सपोज अभी वन एज्यूम कर लीजिए, ठीक है ना। कुछ यहाँ पर सम फॉर्मूले हैं इंटीग्रेशन को लेकर के, ठीक है, तो कुछ आप ऐसे लिख सकते हैं सम फॉर्मूला इंटीग्रेशन को लेकर के। मैथमेटिक्स में कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं कि डीएक्स है, समझो ऐसे अगर ये इंटीग्रेशन का साइन होता है, इंटीग्रेशन डीएक्स है, तो बच्चे इसका रिजल्ट क्या आएगा, एक्स निकल के आएगा। क्लियर हो गया। सपोज मेरे पास और समझो जैसे बच्चे क्या दिया गया है, डीवी बाई वी दिया गया है, या पहले इसको डीएक्स कर लो, हम इसको डीएक्स बाई एक्स के टर्म में पढ़ते हैं, तो डीएक्स बाई एक्स के टर्म में दिया गया है, तो बच्चे इसका आंसर क्या लिखोगे, एल एन एक्स के टर्म में लिखोगे। एल एन का मतलब नेचुरल लॉगरिथम के टर्म में इसका आंसर आएगा। अब ये एक्सप्रेशन क्या ना, ये जो फॉर्मूला है इसको ऐसे यूज करते हैं। तो देखो यहाँ पर डी डब्ल्यू है, मीन्स डी एक्स के टर्म में दिया गया है, तो इसका आंसर क्या आएगा, यहाँ जरा देखो अच्छे से इस एक्सप्रेशन वन को समझो, तो इसको लिख सकते हो डब्ल्यू, यानी कि डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन बेटा क्या आएगा, डब्ल्यू आएगा। डन। अब देखो ये तो पहले से ही बाहर है, तो माइनस का एन आर टी या ऐसे रहने दो, ठीक है। डी वी बाई वी बच्चे ये क्या देगा एक्सप्रेशन से, एल एन देगा, समझो क्या देगा ये, तो इसको क्या लिखोगे, एल एन वी लिखोगे, और ये क्या ना, ये वी वन हो गया और ये बच्चे वी टू हो गया। अंडरस्टैंड हो गया। अब जरा नोटिस करो इधर, अब इसमें क्या ना कि हम सबसे पहले अपर लिमिट को रखते हैं। देखो हम भी इसमें ऐसे रखते हैं, यानी कि डब्लू है तो डब्लू आएगा सिंपली। अब डब्लू में क्या ना, पहले अपर लिमिट रखोगे डब्लू माइनस जीरो, तो सिंपली डब्लू ही आएगा। डन हो गया। अब इसमें जब पुट करोगे बच्चे वैल्यू, तो ये एक्सप्रेशन देखो कुछ ऐसे आएगा, डब्लू इक्वल टू, पहले अपर लिमिट वैल्यू पुट करते हैं, तो एल एन वी टू इसमें पुट करोगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा एल एन वी टू। पहले क्या आ रहा है, अपर लिमिट को पुट किया जाता है, फिर बाद में लोअर लिमिट को पुट किया जाएगा, तो माइनस क्या आ जाएगा, एल एन वी वन आ जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो इसमें कुछ लॉग की प्रॉपर्टीज होती है, कुछ लॉग की क्या है बच्चे, प्रॉपर्टीज होती है। तो आओ जरा इसको समझने का प्रयास करते हैं। यदि एल एन के टर्म में माइनस होता है समझो, इधर आप थोड़ा सा अलग से फील कर लो, कुछ लॉग के समझो मैं फॉर्मूला लिखवा देता हूँ, क्लियर हो गया। मैं लॉग के कुछ फॉर्मूला लिखवा दूँ, जैसे लॉग में बच्चे लॉग एम की पावर एन दिया गया है, तो इसको क्या लिख सकते हो, एन लॉग एम लिख सकते हो। डन हो गया। अब जैसे मान लो सपोज मल्टीप्लाइड के टर्म में दिया गया है, लॉग ए बी दिया गया है या लॉग एम इंटू एन दिया गया है, तो इसको क्या लिख सकते हो बच्चे, log A plus log B लिख सकते हो। क्लियर हो गया। अब क्या ना, थर्ड जो फॉर्मूला आता है लॉग के टर्म में, मान लो suppose log A by B बच्चे दिया गया है, ठीक है, यानी मल्टीप्लाइड में क्या है ना, सम होता है। मल्टीप्लाइड बच्चे क्या होता है तो बेटा इसमें लॉग ए बाई बी, तो ये क्या लिख सकते हो, log A minus log B, इसको यूज किया जा सकता है। क्लियर हो गया। तो देखो इसमें मैंने क्या तरीका बताया कि यदि मल्टीप्लाइड दिया गया बच्चों, मल्टीप्लाइड में लॉग की प्रॉपर्टी में सम होता है, और जब डिवाइड होता है तो डिवाइड में माइनस होता है, ऐसे सिंपल है। तो ये तीन फॉर्मूले से आपका लॉग की ढेर सारी कैलकुलेशन क्लास ट्वेल्व में भी काम आ जाएगा और इलेवेंथ में भी काम चल जाएगा। इससे रिलेटेड क्या रहा, कुछ मेरे पास स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, उसको भी आप अलग से याद कर लीजिए। <clears throat> लॉग बेटा टू की वैल्यू जो है ना, क्योंकि ये सब वैल्यू याद रखे रहोगे तो आपको न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा ईजी रहेगा, यानी आपको टेबल और आपको टीचर से पूछना नहीं पड़ेगा। लॉग टू का स्टैंडर्ड वैल्यू बच्चे होता है जीरो पॉइंट तीस दस होता है, ओके।
ऐसे ही लॉग तीन की वैल्यू याद कर लीजिए। लॉग तीन की वैल्यू बेटा होता है zero point four seven seven one होता है, ठीक है। ऐसे ही लॉग फाइव याद कर लो बच्चे, लॉग फाइव की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव, या इसको अलग से आप निकाल सकते हो, लॉग टेन बाई टू करके निकाल सकते हो बच्चे। तो आई थिंक इसका पॉइंट सिक्स नाइन करके आता है, पॉइंट सिक्स नाइन करके इसका आएगा, ठीक है, पॉइंट सिक्स नाइन नाइन करके आता है। देखो इसको निकालने का शॉर्ट ट्रिक क्या है कि इसको टेन बाई टू लिख सकते हो, तो log ten minus log two कर सकते हो। ऐसे आप निकाल के चेक कर लेना, I think point six nine nine करके आता है बच्चे, ठीक है। और लॉग टेन की वैल्यू, लॉग टेन की वैल्यू बच्चे कितना होता है, स्टैंडर्ड वैल्यू एक होता है समझो। तो ये सारे बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आपको लॉग में यूज करना होगा। अब देखो मैं अपने एक्सप्रेशन को इसको कैसे यूज करूंगा, देखो ये कुछ ऐसे है बच्चे, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन को देखो ऐसे यूज करो तो W is equal to क्या आएगा, माइनस का एन आर टी। अब ये तुम्हारे पास एल एन वी टू, देखो यानी ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे, यानी माइनस में है तो क्या लिखोगे ए बाई बी, तो इसमें क्या लिखोगे V two by V one, V one expression लिखा जाएगा, V two by V one को ऐसे लिखा जाएगा। क्लियर हो गया। देखो ये तुम्हारा जो दिया गया ना नेचुरल लॉगरिथम के टर्म में दिया गया है, लेकिन हमें कैलकुलेशन किस में करना होता है, लॉग के टर्म में बच्चे करना होता है। अंडरस्टैंड हो गया। तो देखो कैसे फील करोगे, एक एक्सप्रेशन देखो और नोटिस करो, एल एन से जब लॉग में जाओगे, एल एन से कहाँ जाओगे, लॉग में जाओगे। एल एन से लॉग में जाने के लिए हम क्या करते हैं, 2.303 से मल्टीप्लाइड करते हैं। 303 से यानी 2.303 के एक्सप्रेशन से मल्टीप्लाइड बच्चे किया जाएगा, तब जाके ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा बच्चे, लॉग 10 में कन्वर्ट हो जाएगा, बेस 10 में समझो। तो मेरे को कैलकुलेशन क्या है ना कि ऐसे करना होता है। क्लियर हो गया। तो थोड़ा देखो टफ है, बस पेशेंस रखो, क्योंकि ये सब जानने से क्या ना कि आप लर्निंग नहीं कर सकते हो, क्योंकि these are the basic, क्योंकि कोई ऐसे भी विद्यार्थी होगा कि डायरेक्ट एक्सप्रेशन देखो कहाँ से आता है। तो हमें क्या ना कि बेसिक को पकड़ो अच्छे से, थोड़ा पेशेंस रखे रहो, वीडियो को पॉज करो, बार बार समझो, अपने आप समझ में आ जाएगा अच्छे से। चलो आगे बढ़ते हैं, जरा देखते हैं। तो मेरे को एल एन से कहाँ जाना है, लॉग में जाना है। क्या करोगे, 2.303 से मल्टीप्लाइड करोगे। ये एक्सप्रेशन क्या ना क्लास ट्वेल्थ पे भी एज it जैसे यूज किया जाएगा। तो एक बार परिश्रम कर लो, बाकी जगह पे फल मीठा ही मिलेगा आपको, ठीक है ना बच्चे। तो W is equal to क्या आएगा, माइनस का एन आर टी, माइनस का एन आर टी। अब 2.303 को पहले मल्टीप्लाई कर दो, कुछ आप इसको ऐसे लिखो, इसको बेटा कुछ ऐसे लिखो, ठीक है, थोड़ा फॉर्मूला कुछ ऐसे आएगा। तो W is equal to minus का 2.303 और ये हो जाएगा एन आर टी, ओके, और ये हो जाएगा लॉग के टर्म बेटा, इसके टर्म में हो जाएगा लॉग के टर्म में। तो क्या दिखोगे इसमें, V two by V one. तो this is the final expression for work done Reversible isothermal expansion for ideal gas. तो देखो मेरा मोटिव इस एक्सप्रेशन को डिराइव करना था। सभी को क्लियर हो गया? क्योंकि देखो ये डेरिवेशन आपको बहुत ही रेयर एकेडमिक लेवल में पूछता है, लेकिन हमें ये जानने से फायदा होता है कि ये फॉर्मूला एक्चुअल में आया कैसे। तो these are the basic concept. तो हमें क्या ना बेटा इसी को स्टार बना देना है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। आई होप कि ये आपका डेरिवेशन अच्छा लगा होगा। तो इसको आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो बेटा इसका एक्सप्रेशन को देखो हम लोगों ने इसमें मॉडिफाई कर लेते हैं और इसमें एक पार्ट को और डिस्कस कर लेते हैं। तो मेरा मेन बॉस फॉर्मूला क्या ना, डब्ल्यू रिवर्सिबल, यानी कि वर्क डन रिवर्सिबल के लिए फॉर्मूला आता है, मेरे साथ साथ बोलते चलेंगे, minus two point three zero three N R T log V two by V one. तो वॉल्यूम के टर्म में expression V two by V one बच्चे करके आता है। अब क्या ना कि देखो ये मेरे पास एक्सप्रेशन बेटा एट कांस्टेंट टेम्परेचर पे देखो, क्योंकि प्रोसेस क्या बेटा आइसोथर्मल था समझो, तो एट कांस्टेंट टेम्परेचर जब आप यूज करोगे तो आपके पास ये देखो बॉयल्स लॉ के हिसाब से P is inversely proportional to volume को ऐसे लिख सकते हो एट कांस्टेंट टेम्परेचर। तो इसको बॉयल्स लॉ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बॉयल्स लॉ बोला जाता है, जो कि स्टेट्स ऑफ मैटर में पढ़ाया जाता है। अब ये जेई के सिलेबस से, नीट के सिलेबस से रिड्यूस हो गया है, तो हमें इसका लेन देन नहीं है। तो इसको नहीं भी जानते हो तो आप इस एक्सप्रेशन को देखो जानते हो, P V equal to N R T है समझो। ये हालांकि स्टेट्स ऑफ मैटर से आता है, तो हमें उस पर अब डिटेल नहीं जाना समझो, क्योंकि चैप्टर डिलीट हो गया जगह। चैप्टर क्या ना कि जेई से सिलेबस से रिड्यूस हो गया है, तो हमें P V equal to N R T को समझो अच्छे से। तो इसमें क्या ना देखो टेम्परेचर बेटा कांस्टेंट है, आर क्या होता है गैस कांस्टेंट होता है, एन क्या है ना ये नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, दिस इज द डिजिट्स होता है। तो मैं इस एक्सप्रेशन को ये मान सकता हूं कि these are the constant value, ठीक है, कांस्टेंट वैल्यू मान लो इसको। तो पी वी इक्वल टू बेटा क्या लिख सकते हो, कांस्टेंट लिख सकते हो, बात सही यहां तक। अब मान लो कि सिस्टम एक्सपेंशन किया तो उस केस में इनिशियल प्रेशर P1 और फाइनल, इनिशियल वॉल्यूम V1 होगा, तो इसको लिख सकते हो P1 V1, और जब कांस्टेंट है तो जब ये एक्सपेंड करेगा तो उस केस में प्रेशर इसका P2 हो जाएगा और वॉल्यूम क्या लिख सकते हो बच्चे, P2 और वॉल्यूम V2 ले सकते हो। अब देखो मेरे को V2 और V1 को रिलेट करो अच्छे से, बेटा इस एक्सप्रेशन को कुछ ऐसे लिख सकते हो V2 by V1, okay, और इसको क्या लिख सकते हो, देखो P2 V2 है ना, तो मेरे को एक्सप्रेशन कुछ ऐसे मिलना चाहिए लाइक दिस। चेक कर लो, P2 के साथ जब करोगे तो V2 आएगा, P1 के साथ बेटा क्या आएगा, V1 आएगा। तो इस एक्सप्रेशन को उठा करके जब इस वाले में पुट करोगे तो देखो ये भी कुछ फाइनल एक्सप्रेशन बेटा वॉल प्रेशर के टर्म में कैसे आएगा, तो W reversible, W reversible formula निकल के कुछ ऐसे आएगा, माइनस का 2.303 N R T, N R T लॉग प्रेशर के टर्म में P one by P two expression ये करके आएगा। क्लियर हो गए बच्चे? तो देखो दो फॉर्मूले आपके मिल गए। अगर क्वेश्चन में आपके पास सपोज वॉल्यूम दिया गया है तो ये एक्सप्रेशन यूज करोगे, प्रेशर के टर्म में रेशियो दिया गया है तो लाइक दिस फॉर्मूला यूज करोगे। डन। लॉग के मैंने कुछ प्रॉपर्टी भी बता दिया है, तो इतने के प्रॉपर्टी से आपको न्यूमेरिकल इसमें बच्चे ठीक ठाक मिलना शुरू हो जाता है। तो पहले क्या ना कि हम लोग इस पे न्यूमेरिकल करने से पहले एक छोटा सा टॉपिक और भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर क्या ना कि हम लोग अपने वीडियो लेक्चर में या आने वाले इनकमिंग लेक्चर में हम लोग इस पर क्या ना कि न्यूमेरिकल की प्रॉब्लम प्रैक्टिस करेंगे। तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लास्ट हम लोगों ने बच्चे डिस्कस किया बच्चों लोगों ने <clears throat> कि वर्क डन का एक्सप्रेशन कैसे होता है। तो इसके बाद टॉपिक देखो हम लोगों को डिस्कस करने के लिए इंटरनल एनर्जी कॉन्सेप्ट आता है, या आप अलग से इसमें हेडिंग डाल सकते हो थर्मोडायनेमिक फंक्शंस, थर्मोडायनेमिक एनर्जी से। तो टोटल बच्चे हमें चार टाइप के थर्मोडायनेमिक एनर्जी डिस्कस करना होता है। तो उन चार टाइप के थर्मोडायनेमिक एनर्जी में सबसे पहले हमारे पास डेल्टा यू इंटरनल एनर्जी जिसे कहते हैं। फिर इसके बाद आप आगे डिस्कस करोगे, ये ऑलरेडी हम अपने प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस किया है, यानी अपने वीडियो के लेक्चर पहले अपने वीडियो लेक्चर में जो पुराने हमारे लेक्चर्स बच्चे हैं, इसमें डेल्टा एच भी डिस्कस करेंगे। फिर क्या डिस्कस करोगे, डेल्टा एस, आखिरी टॉपिक बेटा डेल्टा जी होता है। तो अब क्या ना कि बेसिक डिस्कस करने के बाद से हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, थर्मोडायनेमिक एनर्जी डिस्कस किया जाएगा। तो उन थर्मोडायनेमिक एनर्जी में कॉन्सेप्ट सबसे पहले आता है इंटरनल एनर्जी का आता है। तो देखो ये इंटरनल एनर्जी क्या ना कि नाम से ही मीनिंग सजेस्ट करता है कि जो सिस्टम की अंदर की एनर्जी है, समझो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी मतलब अंदर की एनर्जी। देखो तो ये लैंग्वेज क्या ना काफी डिफिकल्ट होता है, समझो। क्लियर हो गया। अब जो मॉलिक्यूल्स होंगे, सपोज वो गैसेस मॉलिक्यूल्स होंगे, वो स्पेशली क्या ना कि अपने एक्सेस के क्रॉस वो वाइब्रेट भी कर सकते हैं, वो घूम टहल भी सकते हैं, एक मॉलिक्यूल दूसरे से टक्कर करके वो इंटरेक्ट भी कर सकता है। उसके पास समझो क्या ना वाइब्रेशनल एनर्जी हो सकता है, ट्रांसलेशनल एनर्जी हो सकता है, ठीक है, इंटरेक्शन एनर्जी हो सकता है। अगर वो समझो एटम्स होगा, मॉलिक्यूल्स होंगे बच्चे, तो स्पेशली क्या ना वो न्यूक्लियस के अराउंड भी घूम सकते हैं, तो उसको क्या कह सकते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी भी कह सकते हैं। इन्हीं एनर्जी का जो सम होता है ना, इसी को बच्चे बोला जाता है कॉमन टर्म में इंटरनल एनर्जी बोला जाता है। ओके, तो देखो इसमें लाइन को थोड़ा मीनिंग क्लियर करते हैं, इसका मतलब क्या होता है। देखो तो इसमें बच्चे स्पेशली क्या ना, the total energy associated with, the total energy associated with fixed amount. एक बार कहना कि जस्ट आप इस रीडिंग को गो थ्रू कर लो, तो इतना लाइन ये आसान नहीं समझो, फिर मैं इसको फील कराने की कोशिश करता हूँ। Fixed amount of substance, fixed amount of substance which depends upon chemical nature and Its state of existence is called internal energy. Internal energy का जो बच्चे सिंबल होता है वो डेल्टा यू से भी इंडिकेट करते हैं या किसी किसी बुक्स में या रेफरेंस बुक्स में डेल्टा ई भी देता है। मैंने डेल्टा इसलिए लगाया है क्योंकि these are the state function. Clear हो गया? स्टेट फंक्शन क्या है ना कि इसका इनिशियल और फाइनल ही निकाल सकते हैं, इसका एब्सोल्यूट निकाल नहीं सकते हो। तो इसलिए मुझे इसमें क्या ना कि डेल्टा का ऑपरेटर लगाना जरूरी होता है। अंडरस्टैंड हो गया सभी को? अब जरा देखो इसमें, तो बच्चे इसमें क्या हो गया कि जो भी इसके केमिकल नेचर्स हैं इनके सारे का समेशन कहलाता है इंटरनल एनर्जी कहलाता है। अब देखो ये क्या है ना कि the various energy that contributes the internal energy, internal energy के अक्रॉस ढेर सारे टाइप ऑफ एनर्जीज होते हैं, इन सबका जो समेशन होता है वो कहलाता है बच्चे इंटरनल एनर्जी कहलाता है। तो जैसे देखो इसमें क्या है कि सबसे पहले ट्रांसलेशनल एनर्जी आता है, नेक्स्ट है रोटेशनल एनर्जी है, वाइब्रेशनल एनर्जी है, क्योंकि सिस्टम के अंदर जो सपोज मॉलिक्यूल्स है वो क्या है ना कि रोटेट भी कर सकता है, तो उस एनर्जी को क्या बोलोगे, रोटेशनल एनर्जी। वो मॉलिक्यूल क्या है ना कि आपस में, आपस में थोड़ी, आपस में छोड़ो उसको, यानी वो सिंगल, सिंगल जगह पे क्या है ना कि वाइब्रेट भी कर सकता है, तो उस एनर्जी को क्या बोला जाएगा, अगर वो एनर्जी कंट्रीब्यूट करेगा वाइब्रेशन के क्रॉस तो क्या बोलोगे, वाइब्रेशनल एनर्जी। रोटेट करेगा तो रोटेशनल एनर्जी बोला जाएगा। अब देखो स्पेशली क्या ना कि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो उसको क्या बोलोगे, इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी बोलोगे। अब न्यूक्लियर के क्रॉस होगा तो न्यूक्लियर एनर्जी बोला जाएगा। अगर आपस में जो एटम्स होंगे इंटरेक्ट होंगे तो क्या बोलोगे, इंटरेक्शन एनर्जी। इन्हीं का जो टोटल सम कहलाता है ना वो इंटरनल एनर्जी बच्चे कहलाता है। आई होप कि इस लाइन से आप समझ गए होंगे कि इंटरनल एनर्जी का मतलब है कि जो एटम्स होते हैं वो क्या-क्या एक्टिविटी कर सकता है, उन सारे एक्टिविटी का जो एनर्जी का जो सम होता है ना बेटा उसी को बोलते हैं इंटरनल एनर्जी बोला जाता है। अंडरस्टैंड हो गया? अब देखो मैंने इसमें नीचे क्या ना कि फीचर्स भी मेंशन कर दिया है कि फीचर्स ऑफ इंटरनल एनर्जी, क्योंकि ये सब क्या ना एकेडमिक लेवल पे दो दो मार्क्स में आपको स्टेटमेंट और इसके रिगार्डिंग क्या ना फीचर पूछता है। तो देखो जितने भी थर्मोडायनेमिक फंक्शन होंगे उनमें एक ही पॉइंट कॉमन है, these are the state function. अब स्टेट फंक्शन होगा तो इसके अलावा देखो ये प्रॉपर्टी दो तरह से प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं, एक एक्सटेंसिव होता है और एक इंटेंसिव होता है बच्चे। तो ये सारी के सारी क्या ना कि क्वांटिटी पे डिपेंड्स करते हैं, सब्सटेंस पे डिपेंड्स करते हैं। तो these are the extensive properties. और ये सारे थर्मोडायनेमिक फंक्शन क्या ना एब्सोल्यूट वैल्यू, इनका एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल नहीं सकते हो, इनका चेंज ही निकाला जा सकता है। देखो इसमें सबसे आखिरी पॉइंट बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है, ये नेक्स्ट पॉइंट देखो, डेल्टा यू यानी इंटरनल एनर्जी जीरो होता है, यानी इंटरनल एनर्जी जीरो होगा कब, जब इसका टेम्परेचर कांस्टेंट होगा। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि जब प्रोसेस आपका आइसोथर्मल होगा तो इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट होगा। Means internal energy only depends on temperature for ideal gas situation. Ideal gas के लिए सिर्फ और सिर्फ इंटरनल एनर्जी डिपेंड्स करता है टेम्परेचर पे। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट तो delta T should be zero, उसके रिस्पेक्ट में delta U should be zero. जब मैं पढ़ाऊंगा आपको फर्स्ट लॉ thermodynamics तो इस वाले स्पेशल केस में आपको अच्छे से मैं ये सब चीजें मेंशन करूंगा। तो इस वाले पॉइंट को आप अच्छे से घोल के पी जाइए। यानी internal energy mainly depends on temperature. Delta T should be zero, delta U should be also zero for ideal gas situation. Done हो गया। तो आप बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं laws of chemical combination. Okay, तो बच्चों इसमें लोग टॉपिक अब लॉज ऑफ thermodynamics है। तो टोटल हमारे thermodynamics में फोर टाइप यानी कि चार तरह के लॉज ऑफ thermodynamics डिस्कस करना होता है। तो सबसे पहले जीरोथ लॉ आता है, फिर फर्स्ट लॉ आता है, सेकेंड लॉ आता है एंड थर्ड लॉ आता है। समझो ये thermodynamics के लॉज प्रपोज किए गए हैं, तो जिनमें सबसे पहले जीरोथ लॉ आता है। तो देखो जीरोथ लॉ कहना कि मेरे अकॉर्डिंग सबसे सिंपलेस्ट लॉ को मानते हैं, क्योंकि जीरोथ लॉ इतना ईजी लॉ है ना कि आपको बहुत ईजी समझ में आ जाएगा। क्योंकि पेपर में अगर जीरोथ लॉ पूछता है तो समझो कि बहुत आसानी से इसको चीजें आप समझ सकते हो। तो देखो मैंने स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार लिखा है, if two bodies A and B are thermal equilibrium with another body C, then the bodies A and C will also be in thermal equilibrium with each other. तो एकदम सिंपलेस्ट लाइन है। कहने का मतलब ये है कि दो बॉडीज किसी तीसरे बॉडी से क्या ना थर्मल इक्विलिब्रियम रखा गया है। तो कहने का मतलब ये है कि ए के साथ बी का थर्मल इक्विलिब्रियम होगा, बी के साथ क्या होगा, सी का थर्मल इक्विलिब्रियम होगा। तो कहना ये चाहता है कि जब ए से बी थर्मल इक्विलिब्रियम है, बी के साथ सी थर्मल इक्विलिब्रियम है, तो ए के साथ क्या होगा, also be thermal equilibrium with each other होगा। तो देखो इसका यूटिलिटी ये है, इसका सिग्निफिकेंस ये है। देखो मैं तुम्हें प्रैक्टिकली समझाता हूँ। सपोज क्या है ना कि मैंने आपको टीच किया और आप मेरा ही कॉन्सेप्ट क्या ना किसी अपने सिस्टर को या अपने किसी ब्रदर को टीच करते हो, मेरा सेम कॉन्सेप्ट समझो, तो आपने उसको टीच किया मेरा सेम कॉन्सेप्ट, तो आपका उससे उसमें फ्लो हुआ समझो कॉन्सेप्ट का, तो कहीं ना कहीं आपके सिस्टर और ब्रदर से मेरा भी तो कॉन्सेप्ट गया। तो यानी आपको मैंने टीच किया, आपने अपने किसी ब्रदर और सिस्टर को टीच किया, तो सेम कॉन्सेप्ट मेरा भी तो फ्लो किया, तो यानी कि आपके ब्रदर और सिस्टर से मेरा भी क्या हो गया, सेम कॉन्सेप्ट जा रहा है बच्चे। ओके, तो इसी को कहते हैं जीरोथ लॉ कहते हैं। यानी मैंने आपको सिंपलेस्ट पढ़ाया, आप किसी और को पढ़ा दिए, तो जो तीसरा पर्सन है वो मेरे से ही क्या होगा, कनेक्टेड होगा। तो this is the simplest mean of zeroth law. Okay, इसका बच्चे स्क्रीनशॉट आप अच्छे से ले लीजिए।
तो बच्चों इसमें लॉज ऑफ thermodynamics में जीरो के बाद सिंपली क्या आता है ना, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics आता है। तो पूरे इस thermodynamics के चैप्टर में अगर बोला जाए तो मदर कॉन्सेप्ट जो है ना वो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics है। यानी किसी भी एकेडमिक एग्जाम में फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पे बच्चे क्वेश्चन बनता ही बनता है। मेरी बात समझ पाए? यानी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का क्वेश्चन का स्टेटमेंट और जो इससे रिलेटेड इसके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आते हैं, यानी इसको आपको अच्छे से गोल के पीछे चला जाना है। देखो इसमें फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का बेटा कॉन्सेप्ट ये है कि ये टोटली जो लॉ है ना, प्रैक्टिकली जो लॉ है समझो, ये लॉ टोटली बेस्ड ऑन है लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन पे। क्लियर है? ये टोटली लॉ किस पर बेस्ड होता है बच्चे? देखो मैंने साइड में यहाँ पे मेंशन किया है, this law is based on law of energy conservation. अब देखो लोअर क्लास में क्या ना कि लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन पढ़ाया जाता है। अब एनर्जी कंजर्वेशन का देखो स्टेटमेंट क्या ना कि लोअर क्लास में पढ़ते हो, energy can neither be created nor destroyed but it can be changes one form to another form. It means ना तो एनर्जी को क्रिएट कर सकते हो और ना ही इसको खत्म कर सकते हो, बल्कि इसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बच्चे कन्वर्ट किया जाता है। देखो इसमें thermodynamics का स्टेटमेंट क्या मतलब हो गया? Thermodynamics का इसका सिग्निफिकेंस या इस स्टेटमेंट से मतलब ये है कि total energy of the universe, देखो यूनिवर्स में क्या है ना, सिस्टम एंड सराउंडिंग आता है। क्या आता है बच्चे? सिस्टम एंड सराउंडिंग आता है। The total energy of the universe, that is system and surrounding, that is system and surrounding, okay, taken together, taken together is always constant during any physical और chemical processes. देखो ये प्रोसेस क्या ना, फिजिकल और केमिकल दोनों में सिस्टम एंड सराउंडिंग का जो टोटल एनर्जी होगा वो रिमेन्स बच्चे कंजर्व होगा। जैसे आपने कोई रिएक्शन को देखो क्या ना कि आप रिएक्ट कराते हो तो रिएक्शन के पहले जो एनर्जी होता है और रिएक्शन के बाद जो एनर्जी होगा वो रिमेन्स क्या रहेगा बच्चे, कंजर्व रहेगा समझो, किसी न किसी फॉर्म में वो तब्दील हो जाएगा समझो। जैसे फिजिकल को देखो, जैसे क्या ना कि लिक्विड से वेपर बनता है, लिक्विड से क्या ना गैसेस फॉर्म में जाएगा, तो लिक्विड की जो एनर्जी है और जो गैसेस फॉर्म में जो कन्वर्ट हुआ है समझो, ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है ना, ये क्या एनर्जी आपको खत्म हुआ है, खत्म नहीं हुआ बच्चे समझो। यानी यूनिवर्स की देखो एनर्जी क्या ना रिमेन्स बच्चे कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में क्या ना चेंजेस होते रहते हैं। तो इसी प्रैक्टिकल लॉ को बच्चे बोला जाता है, this is the first law of thermodynamics. I hope कि ये स्टेटमेंट अब पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। और एक मार्क्स में ऑब्जेक्टिव बच्चे क्वेश्चन पूछ लेता है कि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics किस प्रिंसिपल पर बेस्ड ऑन है, तो सीधा आंसर है this law is based on law of energy conservation. Done. अब देखो इसमें स्पेशली क्या है ना कि जब इस लॉ को पढ़ लिया जाता है, क्योंकि thermodynamics एक थोड़ा बेहद ही बोरिंग चैप्टर में समझ में आता है, ओके, तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन बच्चे, तो बेटा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन ऑफ, देखो इसको शॉर्ट में फ्लोट लिखते हैं बच्चे, क्या लिखते हैं? फ्लोट। फ्लोट का मतलब क्या है ना, तैरना नहीं है, फ्लोट का मतलब है फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics है। अंडरस्टैंड हो गया? तो आप इंटरनल एनर्जी से अभी हम लोग फेमिलियर हैं, तो टोटली जो है इंटरनल एनर्जी पे फर्स्ट लॉ thermodynamics देखो कैसे बिहेव करेगा। तो हम सिस्टम को क्या है ना कि दो तरह से, यानी कि दो तरह से इसको हम लोग इसको, अ, डिस्टर्ब कर सकते हैं या इनिशिएट कर सकते हैं समझो। या तो सिस्टम में आप हीट दे दो, या तो समझो कि सिस्टम में हीट दे दो, तो जो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी होगी उसको यू से लिखते हैं, बात सही है। अब या तो सिस्टम में कहीं से आप हीट दे दोगे तो क्यू होगा समझो, या तो सिस्टम पे काम कर दो। तो कहने का मतलब क्या है ना कि mathematical expression for a first law thermodynamics में जो इंटरनल एनर्जी है वो Q प्लस W के सम के बराबर होता है। या तो सिस्टम को आप हीट दे दो, या तो सिस्टम पे कुछ ना कुछ आप काम कर दो बच्चे। तो दोनों ही केस में क्या है ना कि इंटरनल एनर्जी फैक्टर्स जो है ना वो फैक्टर्स क्या है ना डिपेंड्स करेगा समझो, या कुछ उसमें डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस हो सकता है। तो इसी को क्या है ना कि फर्स्ट लॉ thermodynamics कहा जाएगा समझो। अब देखो मैथमेटिकल में कैसे समझोगे, तो मैंने देखो वही समझाने का प्रयास किया है, by supplying heat of the system, या तो सिस्टम पे आप कुछ काम, या सिस्टम पे आप कुछ हीट दे दो, या तो सिस्टम पे आप कुछ काम कर दो। तो देखो मैंने इसको एक माइंड मैप से समझाने का प्रयास किया है, क्योंकि इंटरनल एनर्जी क्या है ना ये इनिशियल पे डिपेंड करेगा एज वेल एज फाइनल पे डिपेंड करेगा। अंडरस्टैंड हो गया? तो देखो मान लो कि सपोज मेरे पास ये सिस्टम की इंटरनल एनर्जी यू वन है, अब मैंने सपोज इसमें क्या है ना कि क्यू हीट सप्लाई किया है, क्यू हीट को मैंने इसमें दिया है, तो इसमें जो चेंजेज हुआ यू वन प्लस बच्चे क्यू हो गया, अंडरस्टैंड हो गया। अब जरा देखो इसमें क्या है ना कि इसके बाद आपने डब्ल्यू इस पे काम किया, डब्ल्यू इस पे आपने क्या किया, work done on the system हो गया, तो प्लस डब्ल्यू इस पे काम हुआ, तो इसका सिस्टम का देखो इंटरनल एनर्जी बच्चे क्या हो जाएगा, यानी यू टू के बराबर हो जाएगा। तो इस एक्सप्रेशन को देखो आप यहां से कॉपी करो, तो बच्चे मेरे पास क्या मिला, यानी u two is equal to ये कुछ ऐसे मिला, यू वन, यू वन और Q प्लस W के सम के बराबर मिला। क्लियर हो गया। अब देखो इसको इधर ले आओ, तो you to minus क्या हो जाएगा, यू वन हो जाएगा, और बच्चे ये क्या हो जाएगा, Q प्लस W हो जाएगा। इस एक्सप्रेशन को क्या लिख सकते हो, चेंज भाई है तो चेंज को क्या लिख सकते हैं, डेल्टा यू लिख सकते हैं। क्लियर हो गया, मस्त से क्लियर हो गया ना। ये देखो बेटा ये हो जाएगा Q प्लस W। तो this is the mathematical expression for first law. तो हमारी केमिस्ट्री में देखो डेरिवेशन बहुत बड़े नहीं आते हैं, बस फंडामेंटल क्लियर रहेगा तो चीजों को आसानी से सीख जाओगे। थोड़ा बस पेशेंस रखे रहो, आसानी से thermodynamics में कमांड कर ले जाओगे। मेरा अपना खुद का एक्सपीरियंस है समझो, क्योंकि ये सब मेरे को समझने में क्या ना कि काफी साल लग गए थे समझो, तो आपको समझो इतना टाइम नहीं लगना चाहिए।
ओके, तो जरा इसको थोड़ा और अच्छे से एलोबरेट करके समझो। तो इंटरनल एनर्जी या तो सिस्टम पे क्या ना हीट दे दो, या तो सिस्टम पे आप काम कर दो, तो दोनों का जो सम होता है ना वो इंटरनल एनर्जी के बराबर होता है। अंडरस्टैंड हो गया? यानी हम कह सकते हैं कि इंटरनल एनर्जी को डिस्टर्ब करने के दो मेथड्स हैं, या तो सिस्टम पे हीट दे दो या तो सिस्टम पे काम कर दो। दोनों के सिचुएशन में जो सम आएगा वो इंटरनल एनर्जी के बराबर आएगा। अंडरस्टैंड हो गया? तो this is the mathematical expression for first law of thermodynamics. ये लॉ टोटली बेस्ड ऑन है लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन पे। तो देखो थ्योरी वाला पार्ट ऊपर है, अब यहां से इंटायर क्या ना मैथमेटिक्स या इसके स्पेशल केस फॉलो करेंगे। तो इसको क्या ना थोड़ा और अच्छे से एलोबरेट करो। जब इसको और अच्छे से बच्चे एलोबरेट करोगे तो ये कुछ ऐसे आ जाएगा क्यू। और देखो जनरली क्या ना कि ये एक्सपेंशन प्रोसेस के लोगे तो एक्सपेंशन में वर्क क्या होता है बच्चे, निगेटिव होता है। इस एक्सप्रेशन को देखो आप ऐसे भी लिख सकते हो, माइनस का पी डेल्टा वी लिख सकते हो। बताओ ये पूरी तरह से क्लियर हो गया, Q minus P delta V। तो बेटा ये जो W है ना ये work done by the system का सिचुएशन है, work done by the system का सिचुएशन है। और इसको सपोज क्या ना आप इक्वेशन नंबर वन दे दो, क्योंकि देखो इस पर साइन कन्वेंशन को भी लेकर के न्यूमेरिकल ठीक ठाक बच्चे पूछता है। तो न्यूमेरिकल का जो प्रॉब्लम प्रैक्टिस का जो लेक्चर होगा हम लोग उसको अपने इनकमिंग लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आज के टोटली वीडियो लेक्चर में इंटायर कॉन्सेप्ट को सीखने का प्रयास करेंगे। जब कॉन्सेप्ट को सीख लोगे और न्यूमेरिकल ठीक ठाक प्रैक्टिस कर लोगे तो तुम्हारा इंटायर थ्योरी क्या ना बहुत अच्छा पकड़ में आ जाएगा। क्लियर हो गया? तो देखो mathematical expression delta is equal to Q minus P delta V बच्चे आ गया। तो आप इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम इसके बाद डिस्कस कर लेते हैं। बस छोटा सा टॉपिक इसमें है, special case of first law of thermodynamics, क्योंकि उस स्पेशल केस से क्या ना ढेर सारे वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बेटा पूछा जाता है। ओके।